भारत में बहुत सारे मंदिर हैं जहां आस्था और विश्वास का अद्भुत नज़ारा देखने को मिलता है। कोल्हापुर शहर पुणे के दक्षिण में लगभग 225 किलोमीटर पंचगंगा नदी के किनारे पर स्थित है। ऐसा माना जाता है कि भगवान विष्णु और माता महालक्ष्मी इस जगह पर साथ साथ रहते हैं। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, Mata Mahalakshmi मंदिर हिंदू आस्था और धर्म के एक महत्वपूर्ण प्रतीक के रूप में खड़ा है। इसका निर्माण सातवीं शताब्दी में चालुक्यों के शासनकाल में हुआ था। इसे देश के शक्तिपीठ मंदिरों में गिना जाता है। मंदिर के महाद्वार से प्रवेश के साथ ही देवी के दर्शन होते हैं। मंदिर के खंभों पर नक्काशी का खूबसूरत काम देखते ही बनता है, लेकिन खंभों की संख्या आज तक कोई नहीं जान पाया, क्योंकि जिसने भी गिनने की कोशिश की उसी के साथ या उसके परिवार में कुछ अनहोनी ज़रूर घटती है। दोस्तों, इस मंदिर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि हर वर्ष केवल दो बार जब सूर्य भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर होता है, जिससे दिन और रात की लंबाई बराबर होती है। ऐसा मुख्य रूप से 21 मार्च और 23 सितंबर को होता है। इन दिनों भूमध्य रेखा सूर्य की किरणें पृथ्वी की सतह के एकदम लंबवत पड़ती हैं, जिसकी वजह से सूर्य की किरणें पहले दिन महादेवी के चरणों पर पड़ती हैं, दूसरे दिन माता के हृदय पर और तीसरे दिन उनके मुख से होकर गुजर जाती हैं। इस मंदिर को बनाने के लिए वास्तुकला, खगोलीय और अक्षीय झुकाव तीनों की कितनी सटीक गणना की गई होगी। यह घटना केवल निर्धारित तीन दिनों में हुई ही होती है। बाकी के दिन सूर्य की किरणें गर्भगृह में प्रवेश तक नहीं कर पाती। दोस्तों, यहाँ एक काले पत्थर के मंच पर देवी महालक्ष्मी जी की चार हाथों वाली प्रतिमा सिर पर मुकुट पहने हुए स्थापित है। माता की प्रतिमा को बहुमूल्य गहनों से सजाया गया है। उनका मुकुट भी लगभग 40 किलोग्राम वजन का है, जो बेशकीमती रत्नों से जड़ा हुआ है। काले पत्थर से निर्मित महालक्ष्मी की प्रतिमा की ऊंचाई करीब तीन फीट है। मंदिर की एक दीवार पर श्रीयंत्र पत्थर पर उकेरा गया है। देवी की मूर्ति के पीछे पत्थर से बनी उनके वाहन शेर की प्रतिमा भी मौजूद है। वहीं देवी के मुकुट में भगवान विष्णु के प्रिय सर्प शेषनाग का भी चित्र बना है। अन्य हिंदू मंदिरों से अलग पूरब या उत्तर दिशा की बजाय यहाँ महालक्ष्मी पश्चिम दिशा की ओर मुख करे हुए स्थापित हैं। देवी के सामने की पश्चिमी दीवार पर एक छोटी सी खुली खिड़की है, जिससे होकर सूरज की किरणें देवी लक्ष्मी का अभिषेक करती हैं। दोस्तों, कोल्हापुर का नाम कोल्हापुर एक पौराणिक कहानी से पड़ा है। एक राक्षस जिसे देवी महालक्ष्मी द्वारा मार दिया गया था। दोस्तों, केशी नाम का एक राक्षस था, जिसके बेटे का नाम कोल्हासुर था। कोल्हासुर ने देवताओं को बहुत परेशान कर रखा था। इसके अत्याचारों से परेशान होकर सभी देवगणों ने देवी से प्रार्थना की। तब महालक्ष्मी ने दुर्गा का रूप धारण किया और ब्रह्मशस्त्र से कोल्हासुर का सिर धड़ से अलग कर दिया। लेकिन कोल्हासुर ने मरने से पहले माँ से एक वरदान मांगा। उसने कहा कि इस इलाके की करवीर और कोल्हासुर के नाम से जाना जाए।
यही कारण है कि माँ को यहाँ पर करवीर महालक्ष्मी के नाम से जाना जाता है। फिर बाद में इसका नाम कोल्हासुर से कोल्हापुर किया गया। ऐसी मान्यता है कि देवी सती के स्थान पर तीन नेत्र गिरे थे। यहाँ भगवती महालक्ष्मी का निवास माना जाता है। कहा जाता है कि महालक्ष्मी अपने पति तिरुपति यानी विष्णु जी से रूठ कर कोल्हापुर आई थीं। यही कारण है कि तिरुपति देवस्थान से आया शाल उन्हें दीपावली के दिन पहनाया जाता है। यह भी कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति की तिरुपति यात्रा तब तक पूरी नहीं होती जब तक व्यक्ति यहाँ आकर महालक्ष्मी की पूजा अर्चना ना कर ले। यहाँ पर महालक्ष्मी को अंबाबाई नाम से भी जाना जाता है। दीपावली की रात माँ की महाआरती की जाती है। मान्यता है कि यहाँ पर आने वाले हर भक्त की मुराद पूरी होती है। जय हो माता महालक्ष्मी की। धन्यवाद।